बल्ले से दिखाया जोश, उड़ाए गेंदबाजों के होश, नाम नोट कर लो, है इसका नाम आशुतोष, पचास बनाया, ऑलमोस्ट टीम को मैच जिताया। इनफैक्ट हार के अंधकार में भाई ने फ्लड लाइट जलाई थी, अ, अकेले दम पे लड़ता रहा और नहीं जीत पाया, that's a separate story, पर ठीक ठाक चैलेंज किया है Ashutosh Shashank. They are the shining stars of Punjab Kings. Match हार जाते हैं, दिल जीत लेते हैं, दैट्स Punjab का स्टोरी। पर Mumbai, सूर्य कुमार यादव एंड जसप्रीत बुमराह दोनों ने कमाल किया। मतलब जसप्रीत बुमराह और जेराल्ड कोएत्ज़ी, तीन विकेट उन्होंने भी चटकाए, अंत में जीत अर्जित कर ली है। Mumbai पलटन क्या पलटवार करने के लिए तैयार हो गई है कि यू टर्न मार गया है इनके सीजन का जो गाड़ी है, क्योंकि पटरी से उतर गई थी पिछले मैच में, करेक्ट है? गजब मैच खेलती हैं जब ये दोनों टीम्स खेलती हैं। आई I mean mean, इनकी आदत है ये, अब तो आदत सी हो गई है हमें, जब भी Mumbai के सामने होगी Punjab, आई I mean mean, वो हार्ट रेसिंग एकदम पल्सेटिंग मैच होगा, क्योंकि you don't find, मतलब होता नहीं है, पता नहीं चलता कौन जीतेगा। ये मैच इस तरफ होता है, पलट के उस तरफ चला जाता है, फिर पलट के इस तरफ आ जाता है। आई मीन अगर वो बैठा होता सीसॉ पे तो सीसॉ घबरा जाता, उसको चक्कर आ जाते। भाई कितनी बार uh, कि आप चौदह पे चार हो, फोर्टी नाइन फॉर फाइव हो, सत्तर पिचहत्तर पे छः आउट हो जाएं, फिर थोड़ी ना मैच आप नौ रन से हारते हैं। I mean unbelievable match. Ashutosh Sharma, क्या बात है आशुतोष, कमाल है आप। और ऑफ कोर्स शशांक सिंह वो काम करते हैं तो वो तो बीस का मैच कहाँ होता है, वो तो बीस वर्सेस सोलह ही होता है ना। आज सबकी करनी है बात, हाथ जोड़ के आपका स्वागत है, आप देख रहे हैं Astrotalk presents Chopra ji cricket Chaupal. The game of course was in Mullanpur. अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जैसे हर जगह होता है, टॉस जीत के लोग बॉलिंग ही करते हैं कि आप आ जाओ, आप बैटिंग कर लो। आ, इस टीम ने कहा, Mumbai ने कहा हम क्यों बदले कुछ भी, हालांकि उनको बदलना चाहिए honestly speaking and it's not in hindsight, क्योंकि नबी से आप गेंदबाजी करा नहीं रहे हो, बैटिंग जहां आती है उनकी बैटिंग कितनी आती है। रोमेरियो शेफर्ड को अगर आप सिर्फ फिनिशर के रूप में खिला रहे हो तो भाई फेयर प्ले पर बॉलिंग उनकी भी उतनी अच्छी नहीं हो रही है। पर जो टूटा नहीं, एक्चुअली टूटा था पिछले मैच में, टूट तो गया था, वो धोनी ने तोड़ तो दिया था वो थोड़ा सा, पर एनी how वो सेम टीम से खेलते हैं। Punjab ने कहा हम तो होलसेल चेंजेस करते हैं भैया। Jonny Bairstow out, Rilee Rossouw in. उन्होंने अथर्व ताइगो ताइडे को बाहर कर दिया, क्यों कर दिया, नो आइडिया व्हाटसोएवर। आज सैम करन ओपन करने आ गए, वो चीज़ें बदलते रहते हैं। जब पहले बैटिंग आती है इनकी तो उसमें आशुतोष शर्मा उनके ग्यारह में नहीं होते, पहले फील्डिंग आती है तो आशुतोष शर्मा ग्यारह में आ जाते हैं। डोंट आस्क मी क्यों करते हैं, वो करते हैं कुछ, जो करते हैं वो करते हैं, पर पहले बैटिंग आ जाती है Mumbai की। और Mumbai शुरुआत आजकल वैसे बहुत ताबड़तोड़ अंदाज में करती है, पर यहाँ पे ईशान किशन एक्चुअली वो विकेट लेने वाली बॉल नहीं थी, बाहर की बॉल सीधा पॉइंट के हाथ में मार बैठते हैं, आउट हो जाते हैं। अब स्काई आ जाते हैं, स्काई के साथ आते हैं रोहित शर्मा। अब रोहित शर्मा अपना खेल रहे थे ढाई सौ IPL मुकाबला, आ, वो तो जैसा खेलें तो खेलें, पर सूर्य कुमार यादव इनको Punjab बहुत पसंद है। पिछली तीन पारियां हो गई हैं, हर पारी में इन्होंने पचास से ऊपर बनाया है। एक मैच वानखेड़े, एक मैच मोहाली और एक मैच मुल्लापुर। जब जब ये Punjab के सामने आते हैं चौके छक्के चौके छक्के बड़े अच्छे से लगाते हैं और कुछ ऐसे वाले शॉट लगाते हैं जो टिपिकल सूर्य नमस्कार शॉट होते हैं।
वो वाला काम ये करके बताते हैं और फिर कवर्स के ऊपर से ही मारते हैं। आई मीन जब वो इस तरीके की फॉर्म में होता है तो आपको ये जानना मुश्किल होता है कि कहाँ पे बॉल डालूं, कैसे बॉल डालूं और कहाँ से बचने का तरीका है, क्योंकि then he starts playing the field. और विकेट के पीछे वो उनका एरिया है, वो टेरिटरी उन्हीं की है, वहाँ बहुत रन बनाते हैं वो, उन्होंने फिर दोबारा वहाँ रन बना दिए। रोहित आउट हो जाते हैं, अब रोहित होते हैं सैम की बॉल पे आउट हो जाते हैं और फिर तिलक वर्मा आते हैं। अब टू बी वेरी ऑनेस्ट, जब आप पहली पारी देख रहे थे तो आपको बहुत बार ये एहसास हो रहा था कि यार ना पिच ना थोड़ी सी फंस रही है, उंगलियां फेरो, थोड़ी सी बॉल बैट पे नहीं आती है, थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। आ, ऐसे में हर्षल तीन विकेट ले जाते हैं, क्योंकि ऐसी पिच हर्षल को बहुत पसंद आती है जिसमें थोड़ा सा आप उंगलियां फेरते हो और बॉल सतह को पकड़े, आ, वो विकेट्स लेते हैं। अर्शदीप से मैं थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड हूँ कि भाई ऐसा लगा कि बहुत तेज़ गति से गेंदबाजी नहीं कर रहे, मतलब वो वाली रिदम, वो धार नज़र नहीं आई और इट इज़ अ वरी। मतलब Punjab का जो हो सो हो, हमें तो इंडिया की चिंता है यार। आ, हमारे T20 वर्ल्ड कप के वो दूसरे बॉलर हैं, एक तरह से बुमराह सामने से अर्श ने डालनी है, तो अगर अर्श ने डालनी है तो अर्श की लय जो है वो मेरे लिए बड़ी बहुत क्रिटिकल है और वो उस लय में नज़र नहीं आए। कगिसो रबाडा वो विकेट ले जाते हैं, विकेट सैम करन को दो मिलती हैं, तीन मिलती हैं हर्षल पटेल को, और आप अंत में आके, हालांकि ऐसा लगा था कि 200 पहुंच जाएंगे, फिर लगा नहीं पहुंच पाएंगे, हर्षल आखिरी ओवर अच्छा डालते हैं, सिर्फ सात रन देते हैं, पर टिम डेविड छक्के छुक्के बड़े अच्छे मारते हैं और अंपायरिंग जो थी बड़ी साधारण नजर आई भैया। I will say it as I see it, umpiring was below par without a shadow of doubt. मतलब तीसरे अंपायर की अंपायरिंग भी पुअर लग रही थी। इस बार तो पहली बार हुआ है कि ऑन फील्ड अंपायर खराब हो रही है तो वहां पे तीसरा अंपायर भी कह रहा है कि वाइड है नहीं है, कैसे, मतलब क्या ही कर रहे थे, कुछ समझ में मेरी नहीं आया, पर समझ में आ सकती है ये वाली बात आपको। ये मैं जरा हमारे स्पॉन्सर है Astrotalk, उसकी जरा बता देता हूँ, फिर वापस आना रन चेज की बात करेंगे। हार्दिक पंड्या का यहाँ से फ्यूचर बताना भाई बहुत मुश्किल है। ऑन द अदर हैंड अगर उनके ऑल्टरनेटिव्स को देखा जाए, शिवम दुबे वो अपने बहुत खतरनाक फॉर्म में हैं एंड बिल्कुल रेडी, तैयार लग रहे हैं। आ, मतलब बस इमेजिन करो अगर तुम्हें पहले से पता चल जाए कि लाइफ में आगे क्या होने वाला है, आ, कैसे होने वाला है, तो फिर तुम कितनी चीजें पहले से ही ठीक कर सकते हो। करेक्ट है? कितने चीजों के लिए आप प्रिपेयर कर सकते हो। आ, भाई मेरे लाइफ में खुद कितने अप्स एंड डाउन्स आए हैं। आ, मेरे करियर में मैंने एकदम अटमोस्ट हाई भी देखी है और लोएस्ट लो भी देखी है। ऑफ कोर्स मुझे लगा कुछ तो गड़बड़ है, मतलब ऐसा कि भाई मतलब ये सारी चीजें मेरे साथ ही क्यों गलत हो रही हैं यार। अब एक दिन ऐसे ही बैठा था और जैसे इंस्टा सब स्क्रॉल करते रहते हैं, मैं भी कर रहा था भाई। अब वहां ये ऐप का ऐड देखा, Astrotalk. अब यूजुअली आपने देखा होगा मैं कुछ पर्सनल चीजें शेयर करता नहीं हूं, नहीं करता हूं, बट ये डिफरेंट था, तो वहां मेरी बात हुई एस्ट्रोलॉजर प्राची से। अब उससे पहले मैं उनसे कुछ पूछ पाता, उन्होंने मेरा डेट ऑफ बर्थ और टाइम मांग लिया, दैट्स इट. अब मुझे लगा कहाँ ये बेसिक सी डिटेल्स है, सोचा फॉर्मेलिटी होगी तो भाई दे भी दिया। बस फिर उसके बाद मैं कुछ पूछता, मतलब कुछ पूछ भी पाता उससे पहले उन्होंने एक के बाद एक मेरे बारे में चीज़ें बताना शुरू कर दिया और मेरे बारे में प्रोफेशनली मैं क्या करता हूँ, फैमिली रिलेटेड का चीज़ें, जिस प्रॉब्लम को लेकर मैं उनके पास गया था वो तक उन्होंने गेस कर दिया। अब भाई लास्ट में पूछती हैं आप स्पोर्ट्स फील्ड में हैं क्या? मैंने कहा यार, और लाइमलाइट या पब्लिक आई में काफ़ी रहते होगे ऐसे। बस वहां भाई मुझे थोड़ा सा शौक लगा कि यार ना तो मैंने अपनी उनको पिक्चर दिखाई, ना ही मैंने अपना उनको नाम बताया, तब कैसे इन्होंने इतनी एक्यूरेटली वो बता पाई भाई कैसे? फिर मैंने एक मिनट वेस्ट नहीं किया भाई, एक के बाद एक सारी चीज़ें पूछता स्टार्ट किया भाई फटाफट। मेरे वर्क रिलेटेड, घर वाली इशू के रिलेटेड एक दो चीज़ें पर्सनल थी वो भी पूछ ली कि भाई एक के बाद एक बात जो उन्होंने बताई वो सही निकलती गई। अब देखो हम सब के लाइफ में डाउट्स और इश्यूज तो आते होंगे भाई, जैसे कोई रिलेशनशिप में है कि भाई तो उससे ये समझना होता है, उसे ये समझना होता है कि भाई लॉन्ग टर्म है या नहीं है, और कोई सिंगल है तो ये समझना होता है कि आ, कब आएंगे वो रिलेशनशिप में, आ, किसके साथ आएंगे, and so on and so forth, भाई जॉब किसकी लगेगी, सेटल कब होंगे एटसेट्रा। कितने लोग तीस चालीस इंटरव्यू दे देते हैं और जॉब नहीं मिलती, आ, उनको समझना होता है कि भाई ये कब सेटल हो पाएंगे लाइफ में। आ, अच्छा मैं एक काम कर देता हूँ, अपने Astrotalk App का डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, वहाँ से डाउनलोड कर लो और पहली चैट फ्री में आपको मिल जाएगी ऐसे। और मैं क्यों कह रहा हूँ ऐसे एक्चुअली कि अंपायरिंग की समस्या थी। टिम डेविड एक बॉल खेलते हैं, टिम डेविड एक वाइड को Review करते हैं, बॉल जो है वो जो साइड में गाइडलाइंस होती है उसके बाहर की तरफ बॉल है, वाइड थी, अंपायर ने नहीं दी थी, इन्होंने Review किया था, उन्होंने कहा नहीं जी नहीं ये वाइड नहीं है, ये तो आप अपना डिसीजन ठीक रखो, बैट के नीचे से गई है बॉल, वो बैटर मार देते हैं। मैं कह रहा हूँ कैसे, मतलब फिर एक लेग स्ट्राइक की वाइड होती है, आ, वो भी मतलब जो भी लग रहा था ऐसा लग रहा था कि समझ में नहीं आ रहा है ये हो क्या रहा है, टू बी वेरी ऑनेस्ट सब कुछ उल्टा पुल्टा चल रहा था। आ, पर रन्स बन चुके हैं और हम सबका ये मानना था कि थोड़े से शायद ज़्यादा बन गए, थोड़े से। आ, ये एक सौ सत्तर पिचहत्तर वॉज चेजेबल टारगेट जो था वो आपकी पकड़ में था, उसके बाहर गए तो थोड़ी सी दिक्कतें बढ़ जाएंगी और वो और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। कैसे? आ, क्योंकि एक तरफ से जसप्रीत बुमराह, बुमराह तो मतलब कमाल ही बुमराह, इस बार ओपन करने सैम करन साहब आते हैं, इस बार ओपन करने उनके साथ प्रभ सिमरन साहब आते हैं, राइली रूसो के डंडे में मारते हैं वो, लियम लिविंगस्टन को जेराल्ड कोएट्ज़े आउट कर देते हैं, चार out in fourteen run. I mean अता पता नहीं, एक प्रभ सिमरन बेचारे लेग स्टंप पे ऐसे करके आउट हो जाते हैं और बुमराह तो खैर बुमराह है, जो करते हैं वो तो करते ही हैं। अब चौदह पे चार हो आपकी टीम, तो वहाँ से ऐसा लगता है कि अब कहाँ से मैच बनेगा, अब तो नहीं बन सकता ना, क्योंकि बहुत ज़्यादा दूर रह गए आप और आपके मेन जो चार खिलाड़ी हैं जिनको आप समझते हैं कि आपके मेन खिलाड़ी हैं उनकी पारी हो चुकी है समाप्त। तो अब ऐसे में आते हैं शशांक, शशांक आते हैं और शशांक के साथ जीतेश होते हैं। To be honest Jitesh Sharma से मैं और उम्मीद लगा के बैठा हूँ, उतना अच्छा नहीं कर रहे हैं, and that also hurts my heart, क्योंकि आप देख रहे हैं कीपर कुछ समय पहले इंडियन टीम का हिस्सा, अब आप इस टीम के अंदर कंसिस्टेंटली परफॉर्म ना कर पा रहे हो एक ऐसे मैच में जहाँ पे तो एक्चुअली ओवर्स भी बहुत पड़े थे। पर शशांक के बारे में मैं एक बात ये कहना चाहूँगा, जिस तरीके से वो बैटिंग कर रहे हैं, ये आपने कैसे डिसाइड किया कि ये अब हमारे फिनिशर ही हैं, ये अच्छी बैटिंग कर तो रहे हैं पर इनको ना हम ऊपर नहीं भेजेंगे, हम इनको नीचे भेजेंगे?
क्या ही पॉइंट है ना, मतलब जो अच्छी बैटिंग कर रहा है, जिसके पास टेम्परामेंट है, he is not a finisher only, वो अच्छी बैटिंग कर सकते हैं, वो रेड बॉल Cricket खेलता है, वो बड़ा पुराना पका हुआ चावल है यार, खिला दो उसको थोड़ा सा और। ये Punjab फ्रेंचाइज की प्रॉब्लम रही है कि युवा खिलाड़ियों पे कम विश्वास जताते हैं। अथर्व तायडे पिछला मैच खेले, इस मैच में ड्रॉप, मतलब ऐसे ऐसे करके बदलाव करते हैं, ठक ठक ठक, चलो इधर से आप आओ उधर से आप जाओ, आ, मतलब वो कॉन्फिडेंस कहाँ से आएगा, सिक्योरिटी नहीं आती है और ये प्रॉब्लम रही है इस टीम के साथ। आ, पर शशांक जब तक थे तब तक तो मैच में बने हुए थे भैया। आशुतोष भी आने के मारना शुरू करते हैं, फिर बुमराह को बुलाया जाता है, बुमराह साहब प्लीज़ आप कुछ करो, शशांक को आउट कर देते हैं। अब लगता है कि अब शायद मैच में अब तो Mumbai जीत ही जाएगा, पर बरार साहब के साथ होते हैं आशुतोष, और आशुतोष आई मीन बंदे का नाम ना याद कर लो, क्योंकि अगर पहली इनिंग में हमने देखा सूर्य कुमार यादव को तो ऑलमोस्ट मिरर इमेज जो थी वो उनकी सेकंड इनिंग्स में थी, वो थे आशुतोष शर्मा। जिस तरीके शॉट मारे वो तो आप सबने देखे हैं, ऐसे भी मारते हैं वैसे भी मारते हैं। जो मेरे को जो बात जो उनकी सबसे अच्छी लगी वो है क्रिकेटिंग स्मार्ट्स। दो तीन चीज़ें, जब बुमराह की एक नो बॉल हुई, अगली बॉल उन्हें पता था यॉर्कर आने वाली है हंड्रेड परसेंट, क्योंकि फ्री हिट है, वो पहले से घुटने बैठे हुए थे, ठप करके ऐसे शॉट मारते हैं। शॉट मारने के लिए काबिलियत चाहिए, पर वो घुटने पे बैठना और ये एक्सपेक्ट करना, एंटिसिपेट करना, उसके लिए क्रिकेटिंग स्मार्ट्स चाहिए। जब आकाश मधवाल से एक नो बॉल होती है, जब उनको पता है कि अब फ्री हिट है, तो अब वो कहते हैं third man final, third man point अंदर है, और उल्टा शॉट मारते हैं। मैंने ए बी को शॉट मारते हुए ऐसा देखा यार, उसके बाद तो मेरे को नहीं याद आ रहा किसने ऐसा शॉट मारा हो। और फिर एक आता है बुमराह का ओवर, उनको होता है सिर्फ सिंगल निकालने हैं, सिंगल निकाल के टाइम वो ओवर निकालते हैं। He was absolutely brilliant. I mean unfortunate है कि वहाँ मैच हार गए, वरना ये मैच एक्चुअली जीता जाते सिंगल हैंडेडली। Mumbai अंत में मैच जीतती है, बुमराह वंस अगेन तीन विकेट ले जाते हैं। हार्दिक वेल डन, उन्नीसवां ओवर आपने डाला, मुश्किल ओवर होता है, पहले बॉलिंग करते हुए बीसवां मुश्किल होता है और डिफेंड करते हुए उन्नीसवां मुश्किल होता है। उस ओवर के अंदर अच्छी गेंदबाजी की, सफलता भी दिलाई, टीम के लिए एक विकेट भी चटकाया, वो हरप्रीत बरार का था, तो वेल डन। और अंत में जाके जीत जाते हैं, रन आउट के चलते हो जाते हैं, नौ रन से आप मैच जीतते हैं। पर सवाल तो है भैया, Mumbai you will have to really think कि आप क्या ग्यारह ठीक खिला रहे हैं, क्योंकि आप ग्यारह से नहीं आप नौ से खेल रहे हैं ना। नबी को आप बॉलिंग नहीं कराते, नबी की बैटिंग नहीं आ पाती है। रोमेरियो शेफर्ड को आप सिर्फ फिनिशर के रूप में खिला रहे हैं, इज़ नॉट फिनिशर ही खिलाना है, मतलब ओवरसीज़ का है, और उनसे तो बॉलिंग करानी पड़ेगी ना। चार ओवर पर आखिरी बार कब चार कराया आपने उनसे, क्योंकि पिटाई बहुत खाते हैं वो। आ, तो Mumbai की bowling is fifty fifty. Punjab on the other hand सारे वो क्लोज गेम्स हैं, दिल तो जीत रहे हो पर मैच नहीं जीत पा रहे हो, which is a sad story. But then आज के लिए मेरे पास इतना ही है। Astrotalk का link is in description, please do check that out. और like share subscribe comment notification घंटी, और एक काम कर लेना प्लीज़ जाते जाते, uh, ये हमारा जो आज मैच है थाला का मैच, आई मीन लखनऊ के सामने, उसका Preview भी हमने अपलोड किया हुआ है, तो please do check that out as well. Thank you, thank you very much for watching.